नमस्कार स्वागत आप सभी का मैं हूं हिमान्चूर आप देख रहे हैं हल चल इंडिया बेबाग खबर तेजसर आए नज़र डालते हैं आज के खपरों पर पंजाब राजिस्थान आदी जगों पर तहरे रदेकर मुकद में तरच कर आय जा रहे हैं इसी करम में थाना भावन छेतर से शत्रिय समाज के लोग इखटा हुए और थाना भावन छेतर में जमकर विरोड प्रदेशन किया इसके बाद थाना थाना भावन पर दिसर में जहां सभी धर्म और समुदाय के लोग प्यार मुखबत से रहते हैं और एक दूसरे के जुक दुक में बगैर जाती भीद भाव के खड़े रहते हैं लेकिन इस तरह की तुछ मान सिक्ता के लोग आप सिभ भायचारे में जहर घोलने का काम कर रही हैं और उसी तुछ मान सि प्रेरित होका महक सिंग ने आपती जनक बयान बाजी की है हम तरकारते मांग करते हैं कि जो भी इस तरह से किसी जाती विशेश को टार्गेट करता है और व्यामनस्य बढ़ाने का काम करता है उन्हें गिरपतार कर कानोनी कारवाह की जाए जिससे कि समाज और प्रदेश में अखंड भारत बनाया और जहां से उपधाया ना वो ठाग रोका नखाय की पधाया उसे लिए पता अपनी माबाप से बुच्छे कि दुख सुक में उनके साथ ही कोण है किसी गाव में करो राजपूत तक पास साहिता वांगने दिया तेर राजपूत एक ऐसी को मैं जो सब सब्सक्राइब करें तो उसका विरूद करेंगे हम सब्सक्राइब करेंगे उसके पहली बात मैं यह परसासन में अकड़या सब करता हूं किसा जलती से जलदी क्रफचार करेंगें अगर नहीं क्रफचार होगा तो हम नहीं सब्सक्राइब करें में पहल रहें प्रश्पूत करते हैं तो इसमें इतनी तागत नहीं है जो खुल के सामने आजा दो चाहर को बटले करका जो गाली को लोच कर रहा है यह गलत है और यह एक जाती को टारगेट कर रहा है तो पूरी जाती कोई दिक्कत नहीं है अगर उस पर गोली भी छली है तो वो किसी राज पूरी तो चूप के नहीं के लिए नहीं अगर गोली मारते तो उसके सिद्धे चथी बाते कर रहा है इसे सही तरीके से समझा दो सारे मामलों में हर जगे हम इसकी तेरीद देंगे मोगदमा देंगे पहले तो हम परसासन की साथ है इसके बाद पूरे देश मंदोलन होगा अगर इस पर कारवाई नहीं होई कल और को कोई और टार्गेट करेगा आए करेंगा शुक जामलों हाा दृंटे करें घंडाफ Wow कि वाद धिलिम एल तब भी घ्रेमार उसारी समाघी कि दिखाइती रहा राजबूत समाज एक मांद सम्मान वाला समाज है जो हर किसी के साथ है सुक दूख में हर किसी के साथ खड़ा है ऐसे तोड़ी आप टार्गेट करोगे राजबूत समाज को राजबूत समाज ने गोली मारी राजबूत समाज वो को मैं जो कभी भी खड़े-खड़े की किसे ने उस पर गोली सिलाई किया मामला जी थाने आई राजपूत उत्तान सभागे नेत्रत में आज यहां पर तहरीर देने आए एक भी मारमी का उत्तरा खंड का प्रदेश अध्यक्स है मैंसी उन्होंने राजपूत समाज के बारे में और थी गलत कितनी की है जो सुनने ला अच्छा यह सामपर्दाई कि आपसी सुहारदय खराब करने की बात है हमारा और दली समाजगा तो हट पहले से मेल रहा है राजपूत समाज और दली समाज हमासय मिलके चले हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो इस तरह की राजनीती उच्छी राजनीती कर रहे हैं और आपस की जो एकता है उसको भंग करना चारे हैं चंद्र सेखर रावन पर अमला हुआ जो भी अमला हुआ जिसने भी क्या अपराधी है वो पकड़ा जाना चाहिए अपराधी का कोई भी जाती कोई भी धरम नहीं उरता लेकिन जिस तरह से एक जाती को टार्गेट किया जा रहा है औ और आपशी देश में सान्थी भंग करने की जो बढ़ा जा रहा है जातीगत वो बरतास से बाहर है एक ही जाती को ब़ा-ब़ा तार्गेट किया जा रहा है तो इस तरह की मानसिक्ता के लोगों को गिरफ्तार होने चाहिए और मैं तो चंद्र शेखर से भी कहूँगा की इस के लिए बोलना चाहिए कि आपके संगठन मलब भीमार में भी बोले कैसे लोग बाहर हैं तोकि देश में सांती बनी रहनी बहुत जरूरी है और जब तक सब जातियां मिलकर चलेंगी मिलकर काम करेंगे तब ही देश की एकता और अखंडता बची रही दन्यवाद वक्त तोच रहा है आप्टर विता लेने का कल फीर होंगे हाज़िर कुछ नई है और ताजा खपरोगे साथ तब तक के लिए दीजिये हमें इजाज़त नमस्कार देखते रहिए हल चले इंडिया बेबा कबर तेज असर